हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Welcome to my channel commerce net holders. आज इस वीडियो में हम करेंगे workers participation in management. So let's start. अच्छा, मुझे एक बात बताइए, सपोज आपके घर में कोई बर्थडे पार्टी का फंक्शन है, ठीक है? उस फंक्शन के लिए आपसे भी आइडियाज़ लिए जाएं कि बताओ हम ड्रेस थीम कौन सी रखें, या फिर बताओ कि हम डेकोरेशन कैसे करवाएं, केक का फ्लेवर कौन सा ऑर्डर करें, ठीक है? तब आपको कितने अंदर से खुशी होती है ना कि हाँ यार हमसे भी आइडियाज़ लिए गए हैं। तो आप उस फंक्शन में क्या होगा, बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करेंगे, बढ़ चढ़ के काम करेंगे कि हाँ इन्होंने हमें अपना समझ के हमारे भी आइडियाज़ लिए हैं, हमें भी इम्पोर्टेंस दी है, है ना? ठीक उसी तरह से जब एक ऑर्गेनाइजेशन में वर्कर्स को पार्टिसिपेट करवाया जाता है, मतलब ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स हैं उनको अचीव करने के लिए वर्कर्स से भी जब आइडियाज़ लिए जाते हैं, उनसे व्यूज़ लिए जाते हैं, उनके उनको भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है, तो जो वर्कर्स होते हैं ना वो भी बहुत मोटिवेट फील करते हैं। वो अपने आप को समझते हैं कि हाँ यार हमें भी इस ऑर्गेनाइजेशन में इम्पोर्टेंस दी गई है। तो वो क्या होगा, जो भी ऑर्गेनाइजेशन का गोल है ना उसको अचीव करेंगे वो अपना काम समझ के, वो ऑर्गेनाइजेशन के काम को अपना काम मान के अच्छे से अचीव करने की कोशिश करेंगे। बेसिक एम ही एक ऑर्गेनाइजेशन का ये होता है कि हम लोग वर्कर्स से भी पार्टिसिपेट करवाएं, मतलब उनके भी राय लें, उनके भी आइडियाज़ लें, ताकि जो वर्कर्स हैं वो स्मूथली जो है एक स्मूथ फ्लो के साथ ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करें, ठीक है। केथ डेविस जी ने भी यही बोला है कि जब कहते हैं हम लोग वर्कर्स को भी अहमियत देते हैं ना, तो वो जो ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है, जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, उसमें अपना कंट्रीब्यूशन बहुत इंकरेजनेस के साथ देते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से देते हैं और काम को एकदम अपना समझ के अच्छे से वो करते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं लेवल्स ऑफ पार्टिसिपेशन। सबसे पहले लेवल आएगा informative participation, next is consultative participation, associative participation, administrative and decisive participations. ये सब लेवल्स हैं कि किस किस लेवल पे वर्कर की पार्टिसिपेशन क्या है। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इंफॉर्मेशन पार्टिसिपेशन की। इंफॉर्मेशन से आपको थोड़ा क्लियर हो रहा होगा नाम से ही कि यहाँ पे क्या होता है, वर्कर्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है, ठीक है। यहाँ वो मतलब उनको एक बात बता दी, फॉर एग्जांपल ऑर्गेनाइजेशन में कोई न्यू मशीनरी लेके आनी है, ठीक है, तो अब management क्या करेगी, वर्कर्स को भी इसके बारे में इन्फॉर्म कर देगी कि हम लोग क्या है एक न्यू मशीनरी ले रहे हैं, अगर आप अपने को व्यूज़ देना चाहते हो इसके रिगार्डिंग तो दे सकते हैं। अब अगर वर्कर्स अपने व्यूज़ दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल वो कह सकते हैं कि हमें ये मशीनरी लीज़ पे ले लेनी चाहिए या फिर हमें इस इंडस्ट्री से ऑर्डर करनी चाहिए, है ना, इस तरह से वो अपने व्यूज़ दे सकते हैं। हाँ, लेकिन जो फाइनल डिसीजन है वो तो टॉप management का ही होगा। यहाँ पे उनको सिर्फ इंफॉर्मेशन दी जाती है कि वो आप अपने व्यूज़ देना चाहते हो तो दे लो, लेकिन करनी अपनी किसने, वो टॉप management नहीं है। इससे है कि वर्कर को थोड़ा बहुत हो जाता है कि हाँ इन्होंने हमें भी मशीन लेने से पहले बताया, हमारे भी कुछ व्यूज़ लिए, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं कंसल्टेटिव पार्टिसिपेशन। अब इसमें क्या होता है कि वर्कर्स के रिगार्डिंग वर्कर्स के रिगार्डिंग जो चीज़ें वर्कर्स के ऊपर इम्पैक्ट डालती हैं ना, अच्छा पहले एक सिंपल लैंग्वेज से समझाती हूँ। फॉर एग्जांपल हमारे स्कूल में प्रिंसिपल सर या मैम हमें पूछ रहे हैं कि बताओ बच्चों आपको आपकी क्लास में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है ना, आपके लाइटिंग की कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, आपके टीचर्स का पढ़ाया हुआ आपको अच्छे से समझ में तो आ रहा है, बेंचेस में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, है ना। तो हम लोग बताते हैं कि मैम हमें ये प्रॉब्लम है या फिर वो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पे जो वर्कर्स हैं वो अपने जो जो चीज़ों का इम्पैक्ट उनके ऊपर पड़ता है ना उसके रिगार्डिंग बताते हैं, उसके रिगार्डिंग एडवाइस देते हैं। फॉर एग्जांपल management उनके साथ किस चीज़ के बारे में कंसल्ट करेंगे, अप उनकी सेफ्टी कंडीशंस के अकॉर्डिंगली, उनकी ventilation, lighting, sanitation, drinking facility, health facility, इसके रिगार्डिंग आपस में कंसल्ट करती हैं, इसके रिगार्डिंग वो एडवाइस देती हैं कि हम यहाँ पे सैनिटेशन फैसिलिटी ऐसी होनी चाहिए, हेल्थ फैसिलिटी ऐसी होनी चाहिए। नो डाउट फाइनल डिसीजन तो यहाँ पे टॉप लेवल management का ही रहेगा, लेकिन जो एम्प्लॉयज़ है वो अपने व्यूज़ दे देते हैं किसके रिगार्डिंग, जिन चीज़ों का इम्पैक्ट वर्कर्स के खुद के ऊपर पड़ता है। मतलब कंपनी में कैसा सैनिटेशन फैसिलिटी है वो इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ रहा है, काम करने वाले वर्कर्स के ऊपर, उनकी सेफ्टी के क्या क्या प्रिकॉशंस है, किसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ रहा है, वर्कर्स के ऊपर, ठीक है। उसके बाद अब बात करते हैं एसोसिएटिव पार्टिसिपेशन की। ये कंसल्टेटिव पार्टिसिपेशन की ही एक एक्सटेंशन है। अब फॉर एग्जांपल पहले स्कूल के हिसाब से बात करते हैं। अच्छा अब देखो एक टीचर है सपोज, उसका पढ़ाया हुआ मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि प्रिंसिपल सर को कि हमें नहीं बस समझ में आ रहा, ठीक है। अब प्रिंसिपल सर को अपना डिसीजन चेंज करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि नहीं यार टीचर चेंज करो, ठीक है। उसी तरह से अगर एम्प्लॉयज़ ने, मेजोरिटी ऑफ एम्प्लॉयज़ ने कोई डिसीजन ले लिया है तो management को उसकी बात माननी पड़ती है, उसकी ऑब्लिगेशन हो जाती है कि वो उस डिसीजन को अब एक्सेप्ट करे, ठीक है। उसके बाद अब बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव पार्टिसिपेशन की। ये थोड़ा और अप लेवल हो गया। अब यहाँ पे क्या है कि ऑलरेडी डिसीजन ले चुकी है टॉप management, लेकिन उस डिसीजन को इम्प्लीमेंट करने के जो अलग अलग वेज हैं, जो अलग अलग अल्टरनेटिव्स हैं, जो मेथड्स हैं, उसका डिसीजन कौन लेगी, वो वर्कर्स लेगी। पहले सिंपल लैंग्वेज में बताती हूँ। देखो जैसे अब स्कूल में प्रिंसिपल सर ने डिसाइड कर लिया है कि हमने दिवाली का कंपटीशन कोई करवाना है, दिवाली आ रही है पास में तो दिवाली का कंपटीशन करवाना है, डिसीजन वो ले चुके हैं कि दिवाली का कंपटीशन करवाना है, ठीक है, दिवाली के मौके पे। अल्टरनेटिव्स उन्होंने स्टूडेंट्स के सर पे छोड़ दिए कि बताओ भाई स्टूडेंट्स आप लोग कैसे कंपटीशन करवाना चाहते हो, आप ग्रीटिंग कार्ड बनाने का कंपटीशन करवाना चाहते हो, क्लास डेकोरेशन का, या फिर दिया एंड कैंडल सजाने का कंपटीशन है ना। मतलब फाइनल डिसीजन तो प्रिंसिपल सर ले चुके हैं कि दिवाली का कंपटीशन करवाएंगे। अलग अलग जो अल्टरनेटिव्स है कि दिया डेकोरेट करने वाला, क्लास डेकोरेट करने वाला, ग्रीटिंग कार्ड वाला, वो स्टूडेंट्स पे छोड़ दिया। अब सपोज करो स्टूडेंट्स ने डिसाइड कर लिया कि सर क्लास डेकोरेशन का कंपटीशन कराओ कि कौन सबसे ज़्यादा अच्छी क्लास डेकोरेट करता है, ठीक है। उसी तरह से ऑर्गेनाइजेशन में सपोज करो टॉप management ने एक डिसीजन ले लिया, सपोज करो उन्होंने डिसीजन लिया कि ट्रेनिंग प्रोग्राम हमने लॉन्च करवाना है, उसके अलग अलग वेज हैं कि आप लेक्चर मेथड के थ्रू कराना चाहते हो, किस तरीके से ट्रेनिंग आप लेना चाहते हो, ठीक है, क्या चाहते हो आप, तो वो डिसीजन कौन लेंगे, वर्कर। तो मतलब एक डिसीजन फाइनल ले चुके हैं, अलग अलग जो उसके ऑल्टरनेटिव्स हैं उसमें जो वर्कर्स को बेस्ट लगेगा वो वो एम्प्लॉयज़ जो हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं डिसीव पार्टिसिपेशन की। ये सबसे हाईएस्ट लेवल का पार्टिसिपेशन हो गया। यहाँ पे एम्प्लॉयज़ और management दोनों मिलके ऑर्गेनाइजेशन के रिगार्डिंग डिसीजन लेंगे। जैसे स्कूल में मान लो एक न्यू टीचर हैं, दो तीन टीचर्स आए हैं डेमो देने, ठीक है। अब स्टूडेंट्स और प्रिंसिपल सर मिलकर डिसाइड करेंगे कि किसका डेमो अच्छा लगा हमें, हमने कौन से टीचर को रखना है, ठीक है। दोनों मिलकर डिसीजन ले रहे हैं ना, तो उसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में भी जब एम्प्लॉयज़ और management दोनों मिलकर कोई डिसीजन लेती है ना, दैट्स अ डिसीव पार्टिसिपेशन, और ये हाईएस्ट लेवल होता है वर्कर्स के पार्टिसिपेशन का management में, ठीक है। सो मैंने सिंपल लैंग्वेज में और ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंगली दोनों तरीके से आपको एग्जांपल देके ये लेवल समझाए हैं। सो आई होप आपको ये क्लियर होंगे। अब हम देखते हैं workers participation in management in India. India में इसको जो इम्पोर्टेंस है वो इंडिपेंडेंस के बाद ही मिली थी, ठीक है। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट था 1947 में, ठीक है, उसने रिकमेंड की थी वर्क कमेटी बनाई जाए, उसके बाद ज्वाइंट management काउंसिल बनाई गई, ऐसे फिर टू टायर पार्टिसिपेशन जिसको shop council and joint council कहते हैं वो इंट्रोड्यूस करी गई, फिर management बिल बनाया गया, ठीक है। सो इस तरीके से इंडिया में ये चीज़ आई। अब हम देखते हैं forms of worker participation. So कह रहे कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट जो एक्ट था ना 1947 ने, उसने कहा था कि जिस कंपनी में हंड्रेड या फिर हंड्रेड से ज़्यादा वर्कर्स हैं ना, उसको वर्क कमेटी बनानी ही चाहिए, ठीक है। याद रखना कितने एम्प्लॉयज़, हंड्रेड या हंड्रेड से ज़्यादा वर्कर्स है जिस कंपनी में, उस कंपनी में वर्क कमेटी इस्टेब्लिश की जानी चाहिए, जिसका एम क्या था कि एम्प्लॉय और एम्प्लॉय का आपस में गुड रिलेशन बना के रखना। और ये जो कमेटी है ना, ये सिर्फ एक एडवाइसरी बॉडी है, मतलब इसमें सिर्फ एडवाइस दी जाती है, जो मेन डिसीजन है वो टॉप management ही लेती है। नेक्स्ट है हमारे ज्वाइंट management काउंसिल। यहाँ पे इक्वल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं management एंड वर्कर्स के। इक्वल रिप्रेजेंटेटिव मतलब अगर काउंसिल में दस management के लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वर्कर्स पे दस ही होंगे, इक्वल जितने management के वर्क होंगे लोग उतने ही वर्कर्स के होंगे, ठीक है। इस काउंसिल में जो मैटर्स हैं जित मतलब वर्कर्स के रिलेटेड जो मैटर्स हैं, वेंटिलेशन के, लाइटिंग के, temperature, drinking water, canteen, safe working conditions, इस तरीके के मैटर्स से रिलेटेड जो है वो बातें की जाती है इसमें, ठीक है। उसके रिलेटेड मैटर्स जो है वो डिस्कस करे जाते हैं। नेक्स्ट है हमारी ज्वाइंट प्रोडक्शन कमेटी। इसमें उसमें पिछली वाले में इक्वल रिप्रेजेंटेटिव किसके थे, management एंड वर्कर्स के। इसमें इक्वल रिप्रेजेंटेटिव होंगे management एंड यूनियन के, ठीक है। प्रोडक्शन आपको नाम से क्लियर हो रहा होगा कि इसमें प्रोडक्शन के रिलेटेड बातें हो रही हैं, मतलब प्रोडक्शन फंक्शन में कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, अपने प्रोडक्शन फंक्शन को हम कैसे प्रमोट करना है उसके रिगार्डिंग एडवाइस दी जाती है, या फिर अपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को हम लोग कैसे रिड्यूस करें, अपनी क्वालिटी को कैसे इम्प्रूव करें, ठीक है। जो हमारे प्रोडक्शन करने वाली जो मशीनरी है, जो टूल्स एंड इक्विपमेंट्स है, उनको कैसे इम्प्रूव करा जाए, ठीक है, क्यों, ताकि क्या बेटर फंक्शनिंग हो सके, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं अब ज्वाइंट काउंसिल्स की। कहते हैं कोई भी डिवीज़न, डिपार्टमेंट या ब्रांच है, ठीक है, जहाँ पे हंड्रेड या हंड्रेड से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ पीपल है, एम्प्लॉयज़ है, वहाँ पे ज्वाइंट काउंसिल बनाई जाती है, ठीक है। और ज्वाइंट काउंसिल में वही मेंबर्स होंगे जो कि एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर है। ये नहीं है कि कोई बंदा ऑर्गेनाइजेशन का है ही नहीं, कोई बाहरला बंदा ज्वाइंट काउंसिल का मेंबर नहीं बन सकता। और इस काउंसिल का जो टेन्योर है वो दो साल है, ठीक है। और क्वार्टरली, कहते हैं कि क्वार्टरली एक बार तो ये आपस में मीटिंग करते ही हैं। हाँ, वैसे ये जितना मर्जी चाहे जब चाहे मीटिंग कर सकते हैं, लेकिन at least once in a quarter, ठीक है। और जो भी इनके डिसीजंस हैं वो विद इन वन मंथ इम्प्लीमेंट करे जाते हैं। अब बात करते हैं यूनिट काउंसिल्स की। कहते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग एंड माइनिंग यूनिट्स है ना ज्वाइंट काउंसिल के, उसके सक्सेस को देखने के बाद वहाँ से इंकरेज होके, मोटिवेट होके एक और न्यू स्कीम 5 जनवरी 1977 में इंट्रोड्यूस करी गई थी, ठीक है। किस यूनिट्स के लिए? जहाँ पे एटलीस्ट हंड्रेड पीपल्स हैं, किसमें? पब्लिक सेक्टर में, in commercial and service organisation में। किसके सक्सेस से इंकरेज हुए थे ये लोग? Scheme in manufacturing and mining unit से, ठीक है। इस और यहाँ इसमें कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस इंक्लूड है इस काउंसिल में? जैसे हमारे होटल्स हो गए, hospitals, sea transport, road transport, air transport, insurance companies, food corporations, irrigation system, ये सब जो है ऑर्गेनाइजेशंस इस काउंसिल में इंक्लूडेड है, ठीक है। और इस काउंसिल में भी वंस अ मंथ, एक बार मंथ में जो है मीटिंग होनी ज़रूरी है, ठीक है।
अब बात करते हैं प्लांट काउंसिल की। जो प्लांट काउंसिल है ये सभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में एप्लीकेबल है, एक्सेप्ट कुछ एक्सेप्शंस के अलावा, बाकी सभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में ये एप्लीकेबल है। और एक जो प्लांट काउंसिल है वो पूरे होल यूनिट की ही है, ठीक है। और ये प्लांट काउंसिल किस किस से डील करते हैं, ऑपरेशनल एरियाज हो गए हमारे, जो इकोनॉमिक के रिलेटेड मैटर्स है, फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स, पर्सनल मैटर्स, ठीक है, इन सभी मैटर्स से रिलेटेड इस काउंसिल में जो है डिस्कशन की जाती है और ये सभी सेंट्रल पब्लिक जो अंडरटेकिंग्स है उसमें एप्लीकेबल है ये काउंसिल। अब बात करते हैं शॉप काउंसिल की। अभी तक हम मोस्टली जो हमने देखे हैं हंड्रेड और मोर वर्कर्स थे, है ना। याद रखना शॉप काउंसिल में फाइव हंड्रेड और मोर वर्कर्स आएंगे, ठीक है। और इसमें इक्वल रिप्रेजेंटेटिव किसके होंगे, एम्प्लॉयर्स एंड वर्कर्स के। टोटल नंबर ऑफ मेंबर जो है शॉप काउंसिल के कहते हैं वो ट्वेल्व से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। और इसमें भी क्या है, जो टाइम पीरियड है वो थ्री इयर्स के लिए और वंस अ मंथ जो है वो मीटिंग करनी ही पड़ती है, ठीक है। तो और जो डिसीजन जो है वो विद इन वन मंथ इम्प्लीमेंट किया जाता है इसमें भी, ठीक है। तो ये सब बातें एक जैसी हैं, तो ये आपको लर्न करने पड़ेगी। अब बात करते हैं workers representation on board of management. कहते हैं कमेटी थे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, उसके रिकमेंडेशंस पर उन्होंने कहा था कि जो management है ना उनको बोर्ड ऑफ management में भी रिप्रेजेंट किया जाना चाहिए, लेकिन कौन से मेंबर्स को, जो एक्चुअली में वर्कर्स हैं एंटरप्राइज में, कोई बाहरला पर्सन नहीं, जो पर्सन्स एक्चुअली में एंटरप्राइज में काम करते हैं उनको हम बोर्ड में भी रिप्रेजेंट करना चाहिए हमें, ठीक है। और कौन से यूनिट में, जहाँ थाउजेंड और मोर पर्सन्स। अब याद रखना यहाँ पे थाउजेंड और मोर थे, ठीक है। पहले हम मोस्टली हमने हंड्रेड और मोर पढ़े हैं, शॉप काउंसिल में फाइव हंड्रेड और मोर, और बोर्ड वाले में आएंगे थाउजेंड एंड मोर पर्सन्स, ठीक है। अगर कहते हैं fifty one of the percent secret ballot में वोट कर दें स्कीम के लिए, ठीक है, कि हाँ वर्कर्स को भी बोर्ड ऑफ management में रिप्रेजेंट करना चाहिए, तब लीगल तौर पर जो कंपनी है वो उसे ये स्कीम इंट्रोड्यूस करनी पड़ेगी, ठीक है। Workers participation in share capital, जो सचार कमेटी थी उसने रिकमेंड करा था कि जो वर्कर्स हैं कंपनी के शेयर कैपिटल पहले उन्हें देखो, जो भी कंपनी जब कहते पहले शेयर्स जब ऑफर करती है ना, सबसे पहले वो अपने कंपनी के एम्प्लॉयज़ को ऑफर करेगी, उसके बाद जो शेयर होल्डर्स है और पब्लिक है उसको, सबसे पहले किसको, वर्कर्स को, ठीक है। फिर क्या होगा, उससे जो वर्कर्स है वो कम ऐसा कंपनी के ओनर मान, अब क्योंकि जब उनको शेयर्स वो खरीद रहे हैं, वो एक तरह से ऑनर हो रहे हैं, तो वो जब लग रहा है उनको कि हाँ हम भी ऑनर है इस कंपनी के, तो वो क्या करेंगे, अब वो अच्छे से काम करेंगे, स्मूथली काम करेंगे, अच्छे से सारे रिसोर्सेज को यूटिलाइज करके अपने गोल को अचीव करेंगे, ठीक है।
तो ये सभी जितने भी फॉर्म्स थे इसमें आपको बेसिक इन सब के डिफरेंस पता होना चाहिए कि किसमें हंड्रेड पर्सन आ रहे हैं, किसमें फाइव हंड्रेड आ रहे हैं, किसमें थाउजेंड आ रहे हैं, कौन सा कौन से एक्ट ने या फिर किस कमेटी ने रिकमेंड करी थी, ठीक है, इनके क्या कह रहे हैं मीटिंग कब कब हो रही है, तो ये सब चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो कंक्लूजन यही है कि वर्कर्स को अगर हम लोग पार्टिसिपेट करा रहे हैं management में, तो नॉर्मली भी अगर हमें कोई इंपॉर्टेंस दे रहा है, हमारे आइडियाज़ ले रहा है, तो हम लोग मोटिवेट होकर उस काम को करते हैं। ठीक उसी तरह से अगर हम लोग वर्कर्स को भी एकदम से उनको उनके सेल्फ एस्टीम को बढ़ाते हैं, ठीक है, उनको मोटिवेट करते हैं, तो वो नो डाउट वो अच्छे से काम करेंगे और ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स हैं वो ईजिली स्मूथ होंगे, ठीक है। सो आई होप आपको ये आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। Thank you so much and हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियो पे लाइक एंड कमेंट करना ना भूलें। Thank you so much.